नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथाय ते नमः। प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्थान NIOS के स्टूडियो में आप सबका पुनः स्वागत है। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय पुरी से आप सबके मध्य उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत उन्नीसवां पाठ के द्वितीय भाग जो श्रद्धा सूक्तम के नाम से है, उस श्रद्धा सूक्त के अवान्तः प्रथम भाग के अध्ययन के लिए उपस्थित हूँ। वेदेषु मनसः विभिन्नाः भावाः अतिस्पष्टतया वर्णिताः सन्ति। मनसः सामर्थ्यस्य अवगाहस्य अति कठिनम। कहा जाता है कि वेदों में मन की शक्तियों के, मन के विभिन्न भावों का स्पष्ट रूप से वर्णन आता है। एक शुक्ल यजुर्वेद में शिव संकल्प सूक्त के नाम से चर्चा आती है, जिसमें यजमान अपने मन को दृढ़ संकल्पित करने की कामना करता है और मनसः सामर्थ्यस्य अवगाहनम अति कठिनम। मन का सामर्थ्य कितना है, उसके सामर्थ्य का आकलन कर लेना अत्यंत कठिन कार्य माना जाता है। केचित् जनाः अत्यधिकं कार्यं सम्पादयितुं शक्नुवन्ति, महति युद्धे निर्धयं निर्भयं सेनाधिपत्यं कुर्वन्ति, केचित् ध्यानादिना अतीन्द्रियं ज्ञानञ्च लभन्ते। कुछ लोग हैं जो अनेक कार्यों को संपन्न कर सकते हैं, कुछ हैं जो युद्ध में निर्भय होकर सेनाधिपत्य स्वीकार करते हैं और कुछ ध्यान इत्यादि के द्वारा अतीन्द्रिय ज्ञान को प्राप्त करते हैं। एवं मानवेषु भेदस्य कारणं ही तेषां मनः एव। इस प्रकार जो मनुष्यों के मन में भेद है, उसका मूल कारण मन होता है। तथा ही मनसः सूक्ष्मः भावाः के, तेषां परिमा परिणामाः के, भावानां संवर्धनं कथं भवितुम् अर्हति इति भावस्य दृढीकरणे के अंतरायाः सन्ति इत्यादि विषयोऽपि वेदे समुपलभ्यते। मन के सूक्ष्म भाव क्या हैं, उनके परिणाम क्या हैं, भावों का संवर्धन विस्तार कैसे हो सकता है और मन के भाव दृढ़ कैसे हो सकते हैं, उनके क्या उपाय हैं, इन सबों की चर्चा ये सभी विषय वेद में उपलब्ध होते हैं।
श्रद्धा तादृशः एको मनोभावः। उन सभी विषयों में, उन सभी मनों के भाव में श्रद्धा भी एक विशिष्ट मन का भाव है। लोके सामान्यतः जनाः यत्र तत्पराः भवति, सामान्यः जनः यत्र तत्परः भवति, तत्र तस्य श्रद्धा अस्ति इति वक्तुं शक्यते। कोई भी मनुष्य किस जिस किसी कार्य में भी तत्पर होता है, कार्य के लिए सन्नद्ध होता है, निश्चित रूप से उस कार्य के प्रति उसकी श्रद्धा रहती है, ऐसा कहा जा सकता है। कार्ये प्रेरकः विश्वासो ही श्रद्धा इत्यपि वक्तुं शक्यते। कार्य में, किसी भी कार्य में विश्वास और श्रद्धा ही दृढ़ होता है। बिना श्रद्धा के किसी कार्य के प्रति विश्वास नहीं जागृत होता, ऐसा भी कहा जा सकता है। अर्थात तथा विश्वासः यह विश्वसिनं जनम विश्वासानुगुणं कार्ये प्रेरयति। अर्थात यह है कि विश्वास ऐसा हो कि विश्वास करने वाले मनुष्य को विश्वासानुगुण कार्य में उसकी श्रद्धा, उसका विश्वास प्रेरित करे, वही श्रद्धा, वही विश्वास कहा जाता है। क्रियाशीलः विश्वासमयः इत्यपि अर्थांतरम। जो क्रियाशील व्यक्ति हैं वो निश्चित रूप से विश्वासवान हैं, श्रद्धावान हैं, ऐसा भी कहा जा सकता है। श्रद्धा के महत्व के विषय में श्रीमद् भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण लिखते हैं, श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम अचिरेणाधिगच्छति। भगवान कहते हैं, जो श्रद्धावान मनुष्य है, जो श्रद्धा के साथ अपने सभी इंद्रियों को संयमित करके कार्य में तत्पर रहता है, वही विशिष्ट फल को प्राप्त करता, वही ज्ञान को प्राप्त करता और उस परम ज्ञान को प्राप्त करके वह अचिरेण शांतिम अधिगच्छति, अचिरात शीघ्र ही शांति को प्राप्त करता। पुनः कहते हैं, योगिनामपि सर्वेषां मद्पातेनांतरात्मना श्रद्धावान भजते यो माम समे युक्ततमो मतः। कहे सभी योगियों में मदगतेनांतरात्मना, मेरी अंतरात्मा में भी जो गम्य है, और ऐसे जो श्रद्धावान हैं, श्रद्धा समर्पित होके जो मुझे भजते हैं, मेरी उपासना करते हैं, वह साक्षात मेरे ही स्वरूप हैं, मैं उनको आत्मस्वरूप में मानता हूँ। ऐसा श्रीमद् भगवद गीता का वाक्य है श्रद्धा के प्रति।
एवं बहुविधाः श्रद्धायाः स्तुतिः बहुत्र कृता समुपलभ्यते। इस प्रकार श्रद्धा की स्तुति, श्रद्धा के विषय में बहुत सारी चर्चाएँ अनेक स्थलों पर उपलब्ध होती है। अस्मिन् पाठे वेदे श्रद्धा विषये किम् उक्तं तत् प्रस्तूयते। इस पाठ में विशेष रूप से वैदिक वांग्मय में, वेद ग्रंथों में श्रद्धा के विषय में क्या कहा गया है वह प्रस्तुत किया जाता है। अस्य ऋग्वेदीयस्य श्रद्धासूक्तस्य श्रद्धा कामायनी ऋषिः अनुष्टुप् छन्दः श्रद्धा च देवता। चूंकि यह ऋग्वेदीय श्रद्धा सूक्त है, ऋग्वेद संहिता में इस सूक्त का पाठ प्राप्त होता है, अतएव इस ऋग्वेदीय श्रद्धा सूक्त की ऋषि साक्षात श्रद्धा कामायनी है और अनुष्टुप छंदोक्त मंत्रों का प्रयोग इस सूक्त में किया गया है। इस सूक्त के देवता साक्षात श्रद्धा स्वयं हैं। यह ऋग्वेद के दसवें मंडल के एक सौ इक्यावन क्रमांक का सूक्त है। इस सूक्त में कुल पाँच मंत्र प्राप्त होते हैं, जिसका प्रथम मंत्र इस प्रकार है। हरि ओम श्रद्धयाग्निः समिध्यते श्रद्धया हूयते हविः श्रद्धां भगस्य मूर्धनि ववसा वेदयामसि वचसा वेदयामसि। इस प्रकार मूल मंत्र प्राप्त होता है। पदपाठ इस प्रकार है। श्रद्धया अग्निः समिध्यते श्रद्धया हूयते हविः श्रद्धां भगस्य मूर्धनि वचसाम आ वेदयामसि। यह पदपाठ बताया गया। इस मंत्र में कहा गया कि श्रद्धा के महात्म्य को प्रदर्शित करते हुए कहा जाता है कि श्रद्धा के द्वारा ही यज्ञाग्नि प्रज्वलित होती है। अतः आप यज्ञशाला में जब तक आपकी श्रद्धा उस अग्नि के प्रति, उस यज्ञ कर्म के प्रति, उस उन देवताओं के प्रति उत्पन्न नहीं हो होगी, तब तक वे देवता भी जिसके प्रथमाग्र अग्नि हैं, ऐसे सभी देवता भी आपके यज्ञ में नहीं आएँगे। अग्नि प्रज्वलित भी यज्ञ अग्नि में नहीं होती। श्रद्धया हवि दानम क्रियते। आप जो यज्ञ आदि कर्म में हवि देते हैं, स्वाहा करते हैं, वह भी श्रद्धा के द्वारा किया जाना चाहिए। श्रद्धा से दी गई हवियों को ही देवतागण प्राप्त करते हैं। अतः श्रद्धा या भाग्यस्य प्रधाना सा श्रद्धा स्तुत्या प्रार्थते। सभी भाग्यों में जो श्रद्धा प्रधान है, उसी श्रद्धा की स्तुति के द्वारा प्रार्थना किया जाता है। श्रद्धा ही सभी कर्मों की मुख्य है, ऐसी चर्चा इस प्रथम मंत्र में प्राप्त होती है।
द्वितीय मंत्र है, प्रियं श्रद्धे ददतः, प्रियं श्रद्धे दिदासतः, प्रियं भोजेषु यज्ञस्विदं म उद्धिदं कृधि। ये मंत्र है मूल। इसका पदपाठ है, प्रियं श्रद्धे ददतः, प्रियं श्रद्धे दिदासतः, प्रियं भोजेषु यज्ञवसु इदं मे उदितम कृधि। इस प्रकार पदपाठ किया जाता है। इस मंत्र में कहा गया, अस्मिन् मंत्रे श्रद्धां प्रति उच्यते। श्रद्धा के संबोधन में कहा जाता, श्रद्धा को इस मंत्र में में कहा जाता कि हे श्रद्धे, चरुपुरोडाशादीनि दातुः दातुम इच्छतः उदार यजमानस्य अभीष्टपूर्तिं कुरु। हे भगवती श्रद्धे, आप चरु पुरोडाश इत्यादि द्रव्यों को देने वाली हैं, यजमान को सब संपदा संपदा देने वाली हैं। अतः दातुम इच्छतः उदार यजमानस्य, आपके लिए या देवताओं के लिए हविर्दान करने का इच्छुक जो उदार हृदय वाला यजमान है, उसके अभीष्टों की प्रतिपूर्ति आप करें, उसकी कामनाओं की प्रतिपूर्ति आप करें। हे श्रद्धे, अस्माकम अस्य वचनस्य अभीष्टपूर्तिं कुरु। पुनः यजमान कहता है, हे भगवती श्रद्धे, हमारे द्वारा आपके लिए जो यह स्तुति वचन किए जा रहे हैं, हमारे इन वचनों की प्रतिपूर्ति, इन वचनों के द्वारा हमारी जो कामनाएं हैं, उन कामना रूपी वचनों की प्रतिपूर्ति आप करें। ऐसी चर्चा इस मंत्र में प्राप्त होती है। धन्यवाद।